नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। खबर पीटीआई अध्यापकों के लिए 127वें दिन में जारी कर गया अनशन और क्या रही अपडेट। करनाल और कुरुक्षेत्र से पूरी खबर इस प्रकार है। करनाल के अंदर कार्मिक अनशन रहा जारी, अपनी नौकरी बहाली की मांग को लेकर डटे रहे पीटीआई अध्यापक। दैनिक ट्रिब्यून अखबार के अनुसार खबर है, बर्खास्त पीटीआई को नौकरी बहाल करने की मांग को लेकर हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति का धरना जिला सचिवालय के सामने 127वें दिन में जारी रहा। सोमवार को धरने की अध्यक्षता समिति के जिला प्रधान संदीप बलड़ी ने की। कार्मिक अनशन पर दिनेश, गुरचरण सिंह, सुदेश रानी, रीना व रानी रानी बैठे। इस मौके पर रमेश शर्मा ने कहा कि पिछले चार महीने से आंदोलन जारी है, सरकार सभी बर्खास्त पीटीआई को नौकरी पर वापस रखे। सर्व कर्मचारी संघ की ओर से सरकार को चेताया गया कि अगर जल्द पीटीआई को नौकरी बहाल करने की बात नहीं मानी गई तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सरकार होगी। जिला प्रधान संदीप बलड़ी ने कहा कि यमुनानगर में एक पीटीआई की मृत्यु हो गई और इस मृत्यु के पीछे सरकार की हठधर्मिता दिखाई दे रही है और अगर सरकार इसी प्रकार हठधर्मिता अपनाती रही तो पता नहीं कितने साथियों साथियों को सदमा लग सकता है। इस मौके पर अध्यापक नेता कृष्ण निर्माण, अनिल सैनी, रोशनलाल गुप्ता, राजेश कबीरपंथी, तेजवीर मान, प्रदीप सांगवान, रानी, रीना, सुदेश, वीणा व संगीता मौजूद रहे। और साथियों, पीटीआई शिक्षकों ने कहा कि सरकार को हठधर्मिता छोड़कर उनकी बहाली का रास्ता अपनाए ताकि उनकी रोजी रोटी बच जाए और उनके बच्चों का लालन पालन उसी प्रकार से होता रहे जैसे पहले चल रहा था और लोकतंत्र जीत जाए और उनका संगठन की एकता जीत जाए। तो दूसरी खबर साथियों कुरुक्षेत्र से है। कुरुक्षेत्र में भी पीटीआई की मौत पर रखा गया मौन, क्योंकि कुरुक्षेत्र में सोमवार को पीटीआई के निधन के पर शोक व्यक्त करते हुए पीटीआईओ ने कहा कि उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई व हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति का धरना
लघु सचिवालय के सामने सोमवार को 127वें दिन भी रहा जारी। रणधीर सिंह सैनी की अध्यक्षता में धरने की शुरुआत।
सुंदरलाल पीटीआई के स्वर्गवास पर मौन रखते हुए की गई। सुंदरलाल पीटीआई 2010 में शिक्षा विभाग में भर्ती हुए थे। हरियाणा के सभी उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई परिवार उनकी मौत सुनकर
काफ़ी हताश और निराश और दुखी हुए। इसके बाद पिंकी, नीलम, राजेंद्र, दलविंदर को भूख हड़ताल पर बैठाया गया। इस अवसर पर कुरुक्षेत्र सर्व कर्मचारी महासंघ हरियाणा, हरियाणा रोडवेज की जिला कार्यकारिणी, हरियाणा विद्यालय अध्यापक संघ, हिंसा पुरानी पेंशन बहाली संघ, बिजली विभाग व अन्य संगठन मौजूद रहे और धरने की शोभा बढ़ाई और धरने पर एकजुटता दिखाते हुए अपनी नौकरी बहाली की मांग को लेकर, अपने साथी पीटीआई अध्यापकों की नौकरी बहाली की मांग को लेकर सरकार को चौतरफा कोसा गया और चौतरफा दबाव डाला गया। तो साथियों, ये थी आज की पीटीआई अध्यापकों से संबंधित खबर करनाल और कुरुक्षेत्र जिले से 127वें दिन के अनशन की अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और इस वीडियो को सरकार के कानों तक ज़रूर पहुंचाना, ताकि सरकार हठधर्मिता छोड़कर इन उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई शिक्षकों के परिवारों का बचाव कर सके और उनका भला कर सके और उनकी बहाली कर सके। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।